ओथर रोबर्ट कियो साकी के खुद के डैट के लिए जॉब सीकुरिटी ही सब कुछ था और उनके रिजड़ के लिए लर्निंग से बड़ा और कुछ नहीं था नमसे दोस्तों आज हम लोग डिसकस करने वाले है रोबर्ट कियो साई की बुक रिजड़ पॉर डैट का चैटर नबर सिक्स ये शायद लास्ट चाप्टर होने वाला है इस बुक का इसलिए अगर आपने पहले के पाचो चाप्टर के ऊपर के स्टरी अभी तक नहीं देखी तो उसके ऊपर एक पूरी डेरिकरेट प्लेलिस्ट अल्रेडी चैनल पर अपलोड़ेड है अगर आपने वो प्लेलिस्ट पूरी देख ली तो आपको लग सकता है कि आपने पूरा बुक ही पढ़ लिया हो क्योंकि हम लोग पढ़ने से बहुत जल्दी देखके और सुनके समझते हैं आप रिच डेर्ट पॉर्डट बुक खरीद भी सकते हैं नीचे दियो ही लिंक से हिंदी इंगलिस दोनों में एविलेबल है और अगर आपको इसका फ्री इबुक चाहिए तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और डाउनलोड कर लिजिए डेस्क्रिप्शन में दिये होए लि की तरह ओथर ने उस लर्की के कुछ आर्टिकल्स पड़े थे और उन्हें बहुत अच्छा भी लगा था इसलिए उन्होंने उनसे कहा तुमारे लिखने का स्टाइल तो बहुत अच्छा है तुम अभी तक बैठी क्यूं हो इसके जबाब में उस लर्की ने कहा मेरे आर्ट सेल्स पे कर सकूँ फिर उसने पूछा आपके मुझे कोई सजेशन दे सकते हैं और ने कहा हाँ मेरा एक दोस्त है या सिंगापूर में जो सेल्स ट्रेनिंग देता है तुम उसका सेल्स ट्रेनिंग कोर्स एटेन कर सकते हो वो कोर्स तुमें हेल्प कर सकता है तुमारे बुक लरकी ने कहा मैं इंग्लिश में मास्टर्स कर चुकी हूँ और आप मुझे फिर से स्कूल वापस जाने के लिए बोल रहे हैं सेल्स सिखने के लिए मैं एक प्रोपेशनल हूँ और वैसे भी मुझे सेल्स पीपल बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते वो लोग पैसो के सिवा और कुछ नहीं समझते और ये सब कहकर वो अपना ब्रीफ केस पैक्ट करने लगी वहाँ से जाने के लिए तब ओथर ने देखा सामने के कॉफी टेबिल में उनकी बहुत पहली की एक बेस्ट सेलिंग बुक रखी हुई है और वहाँ पर एक छोटे से कागस में उस लड़की ने लिख रखा था रॉबर्ट कियोसाकी बेस्ट सेलिंग ओथर वो लड़की जाने ही वाली थी तबी ओथर ने बहुत जेंटली कहा कि ये देखो उस लड़की ने कहा क्या है ओथर ने उसके ही लिखे हुए एक आगस को उसे दिखाया और कहा देखो तुमने यह लिखा है रॉबर्ट कियोसाकी बेस्ट सेलिंग ओथर ना कि बेस्ट लेगे फिर और ने कहा मैं उतना भी अच्छा राइटर नहीं हो तुम बहुत अच्छी राइटर हो मैं स्कूल गया था वापस सेल्स सिखने के लिए और तुमारे पास मास्टर्स दिगरी है अगर तुमने सेल्स भी सीख ली तो तुम बेश्ट सेलिंग ओथर और बेश्ट र लोग एक दिन ऑथर की गारी ठिक टक चल नहीं रही थी इसलिए वो एक गैरेज में गया जहाँ पर एक यंग मैकानिक था जिसने ऑथर की गारी मिंटों में ठिक कर दी ऑथर को ये बात सबसे अमेजिन लगी कि उस मैकानिक ने सिर्फ इंजिन की आवाज सुनकर ही समझ लि इसका मतलब है इन सब लोगों को सिर्फ एक और स्किल सीखना चाहिए और उनका इंकम बहुत ज़्यादा बर सकता है पहले वाले चाप्टर में ही ओथर ने कहा था फाइन्शेल इंटेलिजेंस बिल होता है एकाउंटिंग, इन्वेस्टिंग, मार्केटिंग एन लॉग इन चारों चीज़ों से और इन सब टेक्निकल स्किल्स को कमबाइन करके बहुत आसानी से पैसों से पैसे बनाया जा सकते हैं जितना की लोग सोच भी नहीं सकते पर पैसों के मामले में लोगों को सिर्फ एक ही स्किल पता है वर्क हाट इसका ही एक लाइफ एक्जामपल है वो यंग राइटर जिसने ऑथर का इंटर्विव लिया था अगर उसने सिर्फ एक और स्किल सेल्स और मार्केटिंग सीख ली हो थी तो वो भी शायद एक बेस्ट सेलिंग ऑथर बन जाती ऑथर कहता है अगर मैं उसके जगा होता तो मैं कुछ कोर्स करता एड़टाइजिंग स सेल्स कॉपीराइडिंग के उबर और एक निउस्पेपर में काम करने के बजाए मैं एक जॉब ढूंदता कोई एड़टाइजिंग एजनसी में बावज़ुत कि अगर मुझे वहाँ पर कम पैसे मिलते इस तरह वो सीख सकती थी सक्सेस्फुल एड़टाइजिंग स्किल ए इसके जावब में author ने उस publisher को कहा था ऐसे type के title से मैं सिर्फ दो बुक बेच पाऊंगा एक मेरी family और मेरे किसी best friend को वह भी free में क्योंकि ये बहुत obvious title है पर author ने जो title सुझा था उन्हें पता था ये title उन्हें बहुत ज़्यादा publicity दे सकता है और इसके वज़े से उन्हें बहुत सारे टीवी प्रोग्राम और रेडियो शोस में बुलाय गया था और वो बुक भी बहुत ज़्यादा sell हुआ था जिसकी मदद से सब सोच रहे थे author education के खिलाब है 1969 में author US merchant marine academy से graduate हो थे उसके बाद उन्हें standard oil of California में job मिल गया था author कहते है मुझे वहाँ पर बहुत ज़्यादा पैसे नहीं मिलते थे पर मैं खुश था क्योंकि ये college के बाद मेरी first job थी और इस job में author को 5 महीने की छुट्टी भी मिलती थी तो सब मिला के आप कह सकते हो ये एक अच्छी career option थी पर उसके भावा जो 6 महीने के बाद author ने resign कर दिया और main crops join कर लिया author के educator dad को ये बाद ठीक टक समझ नहीं आई और दूसरी तरफ rich dad ने author को congratulate किया था इस decision के लिए school में और उसके बाद job place में ज्यादा लोग का एक ही popular opinion होता है और वो है idea of specialization हमें कोई भी particular field में specialized होना पड़ेगा ज्यादा स्यादा पैसे कमाने के लिए और promotion मिलने के लिए इसलिए ही तो ज्यादा डॉक्टर्स अपनी डिग्री मिलने के साथ साथ ही कोई specialty ढूल लेता है जैसे कि कोई orthopedics या pediatrics और ये accountant, lawyer, pilots, teacher सब के case में ही दिखने को मिलता है और author के educated dad भी इस ideology में ही विश्वास रखता है पर rich dad एकदम इसका उल्टा सोचता है वो कहता है you want to know a little about a lot आपको हर चीज़ के बारे में ही थोड़ा थोड़ा जानना पड़ेगा इसलिए ही तो rich dad ने author और mike को अपने business के हर एक sector में ही थोड़ा थोड़ा काम करवाया है जैसे कि accounting department, marketing department, sales department ताकि वो पूरे business function के बारे में ही जान सके एक business कैसे चलता है क्योंकि specialized होने से सबसे बड़ी दिक्कत ये आती है कि आप अपने field के बाहर की दुनिया से पूरी तरह अंजान रहते हो और एक business run करने के लिए आपको सभी field के बारे में थोड़ा बहुत जानना पड़ेगा पर ये बाते author के educated dad को बिल्कुल भी समझने आती थी इसलिए ही तो उन्हें बहुत जादा खराब लगा था जब author ने standard oil की job छोड़ दी थी क्योंकि उनके मुताबिक ये एक बहुत अच्छी career option थी जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया था जॉब security ही सब कुछ था educated dad के लिए और learning से बढ़ा और कुछ नहीं था इसलिए इसलिए ही तो educated dad सोस्ते थे author ने standard oil में job किया था ship officer बनने के लिए पर rich dad जानते थे author ने वहाँ job किया था international trade सिखने के लिए वैसे ही marine crops में job किया था team lead करना सिखने के लिए क्योंकि rich dad ने ये author को समझाया था एक company run करने में सबसे बड़ा दिक्कत आता है लोगों को manage करने में क्योंकि बहुत तरिके के लोग एक ही business में अलग-अलग sectors में काम करते हैं और इन सब लोगों को एक साथ अच्छी तरह manage करके ही एक business या company successful हो सकता है 1973 में author जब Vietnam War से लोटे थे उन्होंने marine crop से resign कर दिया और xerox corporation में job करने के लिए घुज गया थे पर इसलिए नहीं कि xerox में उन्हें बहुत ज्यादा benefit मिलेगा actually author बहुत shy person थे इसलिए वो sales सिखना चाहते थे क्योंकि salesman बने के लिए बहुत ज़्यादा confidence और positive attitude चाहिए और आपको reject होने के डर को भी बहुत ज़्यादा control करना पड़ता है और author जानते थे ये sales सिख करी वो अपने sinus और लोगों से बात करने के डर को बहुत ज़्यादा हद तक कम कर सकते थे and xerox corporation अपने employees के लिए one of the best sales training program रन करता है अमेरिका में author ने xerox में 4 साल काम किया था जब तक ना वो अपने डर को पूरी तरह खतम कर पाए और उन्हें किया और वो top 5 salesman के अंदर भी आये उसके बाद उन्होंने वो job भी छोड़ दी क्यूंकि अभी समय आ गया था actual में कुछ करने का author ने बहुत सारे job करके बहुत कुछ सिखा था अभी समय आ गया था उन सब learnings को actual में utilize करने का इसलिए 1977 में author ने अपनी first company बिल्ड करी और उनका पैरा प्रोड़क्ट था एक wallet अगर उनका ये business फेल होता तो वो पूरी टार तूट जाते पर रिजड़क्ट ने उन्हें सिखाया था इडिस बेस्ट गो ब्रोक बिफोर ठर्डी क्यूंकि तभी भी तुमारे पास समय होता है रिकोबर करने का पर लखिली उनका business ठिक टक चला और author आज भी internationally business करते है ज्याता लोग हमेशा try करते है एक secure high paying job पाने की जो उन्हें short term के लिए तो बहुत ज़्यादा benefit देता है पर long term में वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता इसलिए author recommend करते है हमें ऐसी job ढूणनी चाहिए जहाँ पर हम लोग कमाने से ज़्यादा कुछ सीखे author अपने students को भी यह recommend करते है हमेशा अपने life को एक long view में देखो simply पैसों के लिए काम करने के बजाए एक दूसरी job करो नई skills बिल्ड करो क्योंकि education is more valuable than money in the long run और अक्सर author जब लोग को नए skills सिखने के लिए कहते थे उन्हें हमेशा सुनने को मिलता था हम सिर्फ वही काम करना चाहते है जिस काम में हमें interest है ये एकदम जीम जाने जैसा है सुरू में तुम्हें जाने का बिल्कुल भी जी नहीं करेगा पर एक बार जब तुम जीम कंप्लिट कर लोगे तुम्हें बहुत अच्छा लएगा इसलिए life भी बहुत जाने जैसा है सबसे मुश्किल पार्ट है जाने का decide करना और ये भी पूछते थे अपने स्टूरेंट से कि तुम में से कितने सारे मैकडोनल्ड से अच्छा hamburger बना सकते हो बहुत लोगी हाथ उराते थे पर एक रीजन जिसके लिए मैकडोनल्ड मिलियंस कमा रहा है और वो लोग नहीं क्योंकि मैकडोनल्ड बहुत अच्छा है अपने बिजनस सिस्टेम में उसकी फ्रेंचाइजी और रियलेस्टेट कॉर्परेशन के लिए ही वो नंबर वन है इसलिए लोग को भी समय देना चाहिए नए नए स्किल्स बिल करने में ताकि वो भी सक्सिसफुल बन सके मैकडोनल्ड की बिजनस सिस्टेम की तरह दोस्तो आप ये मुवी दा फाउंडर देख सकते हो मैकडोनल्ड के बारे में पूरी अच्छी तरह जानने के लिए ये एक बहुत अच्छी अंट्रेपिनोरियल मुवी है पूर डेट हमेशा ऑथर को सजेट करते थे कोई एक पार्टिकुलर फील में स्पेसिलाइट बनने के लिए बावजुद की ये आईडिया उनके खुद के लाइफ में ही काम नहीं किया था और दूसरी तरह डेट हमेशा ऑथर को सजेट करते थे बिजनस सिस्टेम के हर एक डिपार्टमेंट के बारे में थोड़ा बहुत जानने के लिए ताकि उन्हें पूरे बिजनस सिस्टेम का ही एक ओवार और आईडिया मिल जाए वर्ल्ड वार टू के बात के जनेरेशन के लिए एक कमपनी को छोड़के दूसरी कमपनी में जाना खड़ा माना जाता था पर आज के टाइम में इसे ही स्मार्ट माना जाता है क्योंकि इससे आपको अलग-अलग जॉब में अलग-अलग काम करके बहुत नया कुछ सिखने को मिलता है जो लॉंग रन में आपके बहुत ज़्यादा काम आती है अभी चलो जान लेते हैं वो तीन मेंन मैंजमेंट स्किल्स जो आपको जानने चाहिए सक्सपूल बनने के लिए Number one management of cash flow, Number two management of systems and Number three management of people Sales and marketing सबसे important skill है जिसमें आपको specialized होना चाहिए ये स्किल बहुत लोगों को मुश्किल मालूम पड़ता है उनके रिजेक्ट होने की डर की वज़े से पर जितना ज्यादा आप अपने रिजेक्ट होने की डर को काबू कर पाओगे लोगों के साथ कम्यूनिकेट कर पाओगे उन्हें नेकोशियेट कर पाओगे आपकी इंसन बनने के लिए आपके पास लोगों को देने की मतलब उन्हें help करने की ability होनी चाहिए जिसका एक great example है सर रतन ठाटा ऑथर के रिजड़ भी यही कहता है to be truly rich we need to be able to give as well as to receive इसलिए रिजड़ बहुत ज़्यादा पैसे church, charities और अपने foundation में दे दे थे क्योंकि उन्हें पता था अगर उन्हें ज़्यादा ज़्यादा पैसे चाहिए तो उन्हें ज़्यादा पैसे देने भी पड़ेंगे और यह दुनिया के बड़े बड़े आमील लोगों का और भी ज़्यादा आमील होने का secret भी है वो लोग भी अपने foundations की मदद से बहुत ज़्यादा पैसे डोनेट करते हैं पर दूसरी तरह poor dad सोचते थे जब उनके पास थोड़ा ज़्यादा पैसा होगा तब वो डोनेट करेंगे पर problem तो ये था उनके पास कभी भी extra पैसे नहीं होते थे इसलिए वो और भी ज़्यादा hard work करते थे ज़्यादा पैसे कमाने के लिए बजाए पैसो के main rule को जाने give and you shall receive वो पिलिप करते थे receive then you give बुक के last में author बस यही कहता है उनके दोनों debt से ही उन्होंने बहुत कुछ सिखा था वो एक तरफ एक capitalist थे जिने पैसो से पैसे बनाने के खेल में बहुत ज़्यादा मज़ा आता था और दूसरी तरफ वो एक socially responsible teacher भी थे उनके educated debt की तरह तो दोस्तो रिजज़ाट पॉड़ाट के chapter 6 से हमने क्या क्या सिखा ज्यातार talented लोग सिर्फ एक skill दूर रहता है success पाने से अगर वो सिर्फ एक और skill develop कर ले तो वो अपने career में एक अलग level में पहुश सकते हैं जहाँ पर हमने एक young writer की story देखी हमें कोई भी चीज में specialist नहीं होना चाहिए हमें सब field के बारे में ही थोड़ा बहुत जानना चाहिए क्योंकि अगर हम लोग specialist हो गए किसी चीज में तो हमें उसके उपर ही पूरी तरह depend रहना पड़ेगा नमबर त्री और सबसे main चीज है work to learn don't work for money कभी भी पैसे के लिए कोई भी job मत करो ऐसी job ढूंडो जहाँ पर आप बहुत कुछ सीख सको क्योंकि long run में learning ही आपके सबसे ज़्यादा काम आएगी नमबर फोर अगर आपको असल में अमीर बनना है तो आपको पैसे देने पड़ेंगे और भी ज़्यादा पैसे कमाने के लिए और सिर्फ पैसे ही नहीं आप और भी कही तरीके से लोगों की help कर सकते हो दोस्तो अगर आपको रिचार्ड पॉड़ाड का free e-book चाहिए तो चैनल सबस्क्राइब कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए नीचे देयो है लिंक से और आप ये बुक मेरे लिंक के थूरू Amazon से खरीज भी सकता है हिंदी इंग्लिस दोनों में अविलेबल है अगर आपको ये केस्टेडी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करे अपने दोस्तों के साथ शेर भी ज़रूर से करे और डिजड़ पौड़ आट की पूरी प्लेलिष देखे सब कुछ पहले से समझने के लिए हम मिलेंगे अगले हपते न्यू बुक इगीगाई के साथ तब तक चैनल सबस्क्राइब करे और सीखते रहे सिखाते रहे जय हिंद जय हिंद